हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है Coreldraw में एक 3D डिज़ाइन आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है एक पॉलीगॉन टूल लेता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग किया मैंने। सो अभी इसको क्या है सिक्स साइड्स कर लेता हूँ। अभी इसका जो एंगल है इसको आप ज़ीरो कर लो तो देखो भी ऐसा आ गया। अभी क्या है इसमें विथ साइज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अभी क्या है यूनिट इंचेस में है, इसको मिलीमीटर कर लेता हूँ। सो इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी क्या है लॉक रेशियो इधर क्या है लॉक रखा है मैंने, एक्टिव रखा है इसको। सो अभी मैं इसको क्या है ट्वेंटी बोलता हूँ, ट्वेंटी एम एम दिया है मैंने। देने के बाद एंटर देता हूँ तो देखो अभी अपने आप हाइट भी चेंज हो रहा है वो। तो अभी इसको क्या है कॉपी पेस्ट करता हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी किया मैंने। सो अभी इसका जो साइज़ है एक सिक्सटीन एम एम दे के एंटर देता हूँ तो देखो भी ऐसा आ गया। तो अभी इन दोनों को सेलेक्ट करना है आपको, सेलेक्ट करके कन्वर्ट टू कर्व करना है। कंट्रोल क्यू बोलने से कन्वर्ट टू कर्व हो गया। तो अभी शेप टूल लेता हूँ, लेके अभी जो बीच में जो ये पॉइंट्स है, दो पॉइंट्स है, इसको क्या है डिलीट करता हूँ। अभी इन दोनों पॉइंट को करता हूँ। अभी इन फोर पॉइंट्स को लिया मैंने, तो देखो अभी जो बीच में पॉइंट्स थे वो सब मैंने डिलीट कर दिया। अभी अभी जो पीछे जो हेक्सागोन है इसको क्या है एक येलो शेड देता हूँ, कौन सा भी शेड आप दे दो। सो अभी इसको क्या है दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस तरफ लेना है आपको, फ्लिप होता है। फ्लिप होने के बाद माउस राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो क्या होता है और एक कॉपी बन जाता है। अभी इसको कंट्रोल आर बोलता हूँ, कंट्रोल आर बोलने से क्या होता है रिपीट होता है। ओके, इतने बार रिपीट करने के बाद अभी क्या है इन सबको सेलेक्ट करना है। कंट्रोल ए बोलने से सब सेलेक्ट हो गया। अभी अभी ये जो ऊपर का जो नोड है इस नोड को क्या है ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। यहाँ पे जैसे ही इधर स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है, माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है, तो और एक, एक कॉपी बन गया। अभी इसको क्या है फिर से आप कंट्रोल ए बोलो, ये सब सिलेक्ट हुआ है। अभी अभी फिर से क्या है इस नोड को लेके अभी इस पॉइंट पे आता हूँ, आके माउस राइट क्लिक करता हूँ तो देखो भी ऐसा आ गया। तो अभी इसको क्या है और थोड़ा कॉपीज करना है मुझे, तो फिर से क्या है कंट्रोल आर बोलता हूँ। ओके, सो इतना होने के बाद अभी इसको क्या है देखो अभी अभी जो भी हमने येलो जो हेक्सागोन है इसको मुझे अभी डिलीट करना है। आप एक एक करके सिलेक्ट करके आप डिलीट करेंगे तो इसके लिए क्या है टाइम लगता है। अभी देखो इसको क्या है ग्रुप तो नहीं किया है मैंने, अलग अलग ही है ऑब्जेक्ट। तो अभी मैं इसको अंडू कर लेता हूँ। अंडू करके अभी मुझे क्या करना है सिर्फ जो येलो हेक्सागोन है उसको डिलीट करना है मुझे। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ एडिट में आता हूँ। एडिट में आके आपको क्या करना है फाइंड एंड रिप्लेस करके है इधर क्लिक करता हूँ। इसमें आने के बाद आपको क्या करना है इधर ऐड क्वेरी करके है, सो इसको क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है अभी देखो इसमें जो यूनिफॉर्म फिल है उस ऑब्जेक्ट को मुझे सिलेक्ट करना है। तो उसके लिए अभी देखो इधर क्या है फाइंड ऑब्जेक्ट्स करके है। आप अगर कौन सा भी ऑब्जेक्ट आप सर्च करना चाहते हो तो इधर कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए क्या है यूनिफॉर्म फिल में लेता हूँ, इसको लेता हूँ मैं, इसको आगे सेलेक्ट करना है इसे। तो इधर देखो ये दिखा रहा है आपको यूनिफॉर्म कलर फिल में आता हूँ। इधर आने के बाद अभी इसको सेलेक्ट करके अभी क्या है, इधर आई ड्रॉपर है, आई ड्रॉपर लेके इधर मैं क्लिक करता हूँ। सो इधर क्लिक करने से देखो अभी ये क्या है, ये कलर सिलेक्ट हो गया। अभी सिलेक्ट होने के बाद इसको क्या है ओके बोलना है आपको। ओके बोलने के बाद अभी इसको क्या है फाइंड ऑल बोलता हूँ। फाइंड ऑल बोलने से क्या है, जो भी इधर वो ऑब्जेक्ट है वो सब सिलेक्ट हो गया। अभी अभी देखो इसको क्या है डिलीट बोलता हूँ। तो देखो अभी क्या हो गया, जो भी येलो जो हेक्सागोन था वो सब डिलीट हो गया अभी। सो इतना करने के बाद इस डॉकर को क्या है क्लोज करता हूँ। अभी इन सबको सेलेक्ट करके आप क्या करो कंट्रोल जी बोलो तो ग्रुप हो गया। ग्रुप करने के बाद अभी क्या है एक सर्कल लेता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए एक सर्कल लेना है। समझो अभी इसको क्या है एक साइज देता हूँ। अभी समझो एक 150 बाय 150 दिया मैंने, 150 बाय 150 एम एम दे रहा हूँ मैं। सो इतना देने के बाद अभी इसको क्या है शिफ्ट के साथ इसको सेलेक्ट करके सेंटर कर लेता हूँ। सेंटर करने के बाद अभी आपको क्या करना है, इस सर्कल को सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इफेक्ट में आता हूँ। इफेक्ट में आके आपको क्या करना है, इधर लेंस करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं, लेंस में आता हूँ। लेंस में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर क्या है नो लेंस इफेक्ट करके है, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करके इधर क्या है फिश आई करके है, इसको क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ऐसे डूम जैसा आपको दिख रहा है। ओके, आप इसमें क्या है थोड़ा इंक्रीज कर सकते हैं, आपको जितना चाहिए उतना आप इंक्रीज कर सकते हैं। अभी देखो इसको क्या है 150 तक रखा है मैंने। इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है फ्रोज़न करता हूँ। फ्रोज़न करने के बाद अभी इसको क्या है ऐसे आप साइड में आप ले सकते हैं। देखो अभी ये जो टेक्सचर आपने जो बनाया है उसके साथ साथ आ जाता है ये। सो ये आपको समझ में आ रहा है। सो इतना होने के बाद अभी इस डॉकर को क्या है क्लोज कर देता हूँ। अभी देखो इसके ऊपर आपको क्या करना है, माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके इसको क्या है अनग्रुप बोलता हूँ। अनग्रुप बोलने के बाद अभी ये सर्कल क्या है इसके साथ से ये सेपरेट हो गया। अभी इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी देखो इधर एजेस में जो भी हाफ ऑब्जेक्ट्स है इन सबको क्या है डिलीट कर देता हूँ। इन सबको आपको डिलीट करना है। अभी देखो इन सबको डिलीट करने के बाद अभी देखो ये जो बीच में एक वाइट ये भी रहता है ऑब्जेक्ट सर्कल रहता है, इसको भी क्या है इसे डिलीट कर देता हूँ। सो इतना होने के बाद अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आपको क्या करना है कंट्रोल जी बोलना है। कंट्रोल जी बोलने से क्या है ग्रुप हो गया। अभी इसको क्या है और के कैसे एक कॉपी रख लेता हूँ। अभी देखो इसको ग्रुप करने के बाद अभी इधर क्या है, इधर शैडो टूल करके है, इसके अंदर क्या है इधर एक्सट्रूड करके एक टूल है, इसको लेता हूँ मैं। एक्सट्रूड लेने के बाद अभी इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग किया मैंने। ड्रैग करने के बाद अभी देखो नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स बहुत सारे हैं तो थोड़ा टाइम लगता है इसको, थोड़ा रीड होता है। अभी इसमें क्या है, ये क्या है वैनिशिंग पॉइंट है। सो इसको क्या है इन दोनों को ज़ीरो कर लेता हूँ मैं। ज़ीरो करने के बाद अभी इसको एंटर देता हूँ। सो देखो भी ये सेंटर में आ जाता है, जो भी एक्सट्रूड हुआ है वो सेंटर में आ जाता है।
सो ये सेंटर में आ गया अभी। सेंटर में आने के बाद अभी इसका जो डिस्टेंस है, ये डेप्थ जो है, इसको क्या है, एक 99 बोल देता हूँ, एंटर दे दो आप, तो क्या है एक पॉइंट जैसा बन जाता है। ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी एक पॉइंट जैसा बन गया अभी। अभी इसको मुझे शेड देना है तो उसके लिए इधर आता हूँ, ये क्या है एक्सट्रूजन कलर करके है, इधर आता हूँ। अभी देखो इधर आता हूँ, ये क्या है यूज़ कलर शेडिंग करके है, इधर क्लिक किया मैंने। अभी इसमें देखो ये दोनों कलर क्या है आपको ब्लैक में बताएगा। सो उसमें से मुझे अभी इसमें देखो मुझे जो ऊपर जो कलर है इसको ग्रे करना है, तो इधर क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करके जो ब्लैक है इसको क्या है 25% करना है मुझे। अभी देखो के को 25% देने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ इसको क्लोज कर लेता हूँ। तो देखो अभी ये जैसा पेपर से ऐसे कोन्स बनाया हुआ जैसा लग रहा है आपको। तो अभी इसको क्या है ऐसे साइड में लेता हूँ मैं। अभी इसको आप क्या करो ऐसे लेके इसको ग्रुप कर लो आप। कंट्रोल जी बोलने से क्या होता है ग्रुप हो जाता है वो। सो अभी इसको लेता हूँ मैं। सो अभी मुझे क्या करना है, इसको एक कलर देना है मुझे। तो कलर देने से पहले आप इसको क्या करो, अभी डायरेक्ट आप इसको कलर नहीं दे सकते हैं। तो देखो अभी कलर देने गया तो ये कलर नहीं ले रहा है। तो अभी मैं इसको क्या है एक स्मार्ट फिल लेता हूँ। ये क्या है स्मार्ट फिल है। स्मार्ट फिल में आता हूँ, आके आपको कौन सा कलर चाहिए वो कलर आप सेलेक्ट करके इधर आप क्लिक कर सकते हैं। तो देखो भी इन सबको आपको क्या है इधर स्मार्ट फिल से क्लिक करना है, फिल करना है। सो देखो भी इतना फिल करने के बाद अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। इसे सेलेक्ट करके इसको आपको क्या करना है कंट्रोल जी करना है। कंट्रोल जी बोलने से क्या होता है ग्रुप होता है। अभी इसका जो शेड है, अभी ये ग्रे रखा था मैंने, तो अभी इसका शेड क्या है फिर से क्या है इधर है एक्सट्रूड टूल में आता हूँ। इसका जो शेड है इसको येलो कर लेता हूँ अभी मैं। सो इधर आना है आपको, ये क्या है एक्सट्रूड कलर करके है। कलर में आने के बाद इधर आता हूँ, इधर आके आपको क्या करना है, इधर इस, इस टॉप जो कलर है इसको क्या है येलो करना है मुझे। तो देखो भी एक येलो शेड देता हूँ मैं। देखो भी ये क्या है येलो कलर आ गया अभी। सो इतना आने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस ऑब्जेक्ट को क्या है सेलेक्ट करना है आपको। इसको सेलेक्ट करने के बाद अभी इसको क्या है एक ब्लैक शेड देता हूँ। शिफ्ट के साथ इसको सेलेक्ट करके ई एंड सी बोलना है, यानी इसके बीच में आ जाता है वो। तो देखो भी ऐसा आ गया, ये एक टाइप का आपको एक डिज़ाइन लग रहा है। अगर समझो इसमें आपको आउटलाइन नहीं चाहिए तो इन सबको सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, इधर क्रॉस मार्क पे माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ। तो देखो अभी आउटलाइन क्या है ये रिमूव हो जाएगा। देखो अभी इसका क्या है आउटलाइन रिमूव हो गया अभी। अभी इन सबको सेलेक्ट करके ग्रुप करता हूँ मैं। ग्रुप करने के बाद अभी इसमें क्या है, इस ऑब्जेक्ट को और एक एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ मैं। इसको कॉपी किया मैंने, अभी इसको ग्रुप करके रखा था मैंने, तो अभी इसको एक बार अनग्रुप कर लेता हूँ। कंट्रोल यू बोलने से क्या है अनग्रुप होता है। अनग्रुप करने के बाद इसका जो डिस्टेंस है अभी ये 99 रखा था हमने, अभी इसको एक 20 करता हूँ।
अभी देखो इसका जो डिस्टेंस है ये ट्वेंटी आ गया अभी। सो अभी मैं क्या करता हूँ, एक एलिप्स टूल लेता हूँ, एक सर्कल लिया मैंने। इधर एक सर्कल लेने के बाद आपको क्या करना है, इधर इंटरेक्टिव फिल टूल लेना है। लेके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। ड्रैग करने के बाद आपको क्या करना है, इधर रेडियल रखना है। सो इस पॉइंट को क्या है, ऐसे सेंटर में लाता हूँ। लाने के बाद अभी आपको क्या करना है, इसका कलर क्या है, एक रेड रखता हूँ और जो बाहर का जो कलर है इसको ब्लैक ही रखा है मैंने। अभी इन दोनों को आप सेलेक्ट करके ई एंड सी करना है। तो देखो अभी सेंटर आ गया। अभी इसको क्या है, शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो नीचे की तरफ आ गया ये, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको जो टॉप में ये है, इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट रखते हुए इसका शेड क्या है अभी चेंज करता हूँ, फिर से एक्सट्रूजन कलर करके है, इधर आता हूँ। इसमें आके आपको क्या करना है, रेड करना है। रेड के लिए क्या है, मजेंटा हंड्रेड और येलो हंड्रेड करना है। अभी देखो ये क्या है, रेड हो गया अभी। सो अभी इसको क्या है, आपको इन सबको सिलेक्ट करना है। अभी देखो इसका जो आउटलाइन है उसको रिमूव करना है मुझे, तो इन सबको सिलेक्ट रखते हुए अभी क्या है, इधर क्रॉस मार्क के माउस राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोल दो तो आउटलाइन रिमूव हो जाएगा। सो आउटलाइन को रिमूव करने के बाद एक बार आप क्या करो, इसको जो अंदर का सर्कल है इसको सिलेक्ट करते हुए इसको थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ मैं, थोड़ा बड़ा किया मैंने। तो देखो अभी इस तरह क्या है, कौन सा भी 3d ऑब्जेक्ट्स क्या है आप क्रिएट कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।